मैं Abhishek Raj CEO founder Easyway Global. चलिए आज हम बात करेंगे वेस्ट सेंट्रल रेलवे के बारे में। यहाँ पे ITI छात्रों के लिए अप्रेंटिसशिप के नोटिफिकेशन निकाले गए हैं। अगर आप अप्रेंटिसशिप करना चाहते हैं या अप्रेंटिसशिप से सोच रहे हैं कि कोई बेनिफिट मिले तो आप रेलवे से अप्रेंटिसशिप कर सकते हैं, क्योंकि ग्रुप डी में 20% आरक्षण दिया जाता है अप्रेंटिसशिप करने वालों को। तो अगर आपके पास समय है, आप फ्री बैठे हुए तभी अप्रेंटिसशिप करें, अथवा ऐसे बेकार में अप्रेंटिसशिप करने का कोई फायदा नहीं है। तो इसीलिए अगर आप ITI किए हैं और सरकारी नौकरी का तैयारी करना चाहते हैं, गवर्नमेंट जॉब करना चाहते हैं, तो आप ईजी वे कोचिंग ज्वाइन कर सकते हैं। ईजी वे कोचिंग में 2 मार्च से नया बैच स्टार्ट हो रहा है। अधिक जानकारी के लिए जो नंबर दिखाए गए हैं उस पर कॉल करके आप पता कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करेंगे वेस्ट सेंट्रल रेलवे के बारे में। अप्रेंटिसशिप का जो नोटिफिकेशन है अभी इस पे दिया नहीं गया है, वेबसाइट पे नहीं दिख रहा है मुझे कहीं। अगर आपको आ, मिल जाएगा तो आप यहाँ से download कर सकते हैं। वैसे अलग से मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, जहां से आप डायरेक्टली इसका नोटिफिकेशन को download कर सकते हैं। तो चलिए उस एडवर्टाइजमेंट को मैं आपके सामने ओपन करता हूं, जिससे आप आसानी से समझ पाएंगे। ये नोटिफिकेशन आपके सामने ओपन हो गया है, आप देख सकते हैं यहाँ पे online के जो स्टार्टिंग तिथि है वो 28/1/2021 है और online का अंतिम तिथि 27/2/2021 है। एक महीना के आसपास आपके पास टाइम दिया गया है फॉर्म को अप्लाई करने के लिए। और इसमें जो ये फॉर्म मांगे गए हैं ये Jabalpur मंडल का है और Jabalpur मंडल में से संबंधित जो भी डिपार्टमेंट है वहां पे आपको अप्रेंटिसशिप कराए जाएंगे। अप्रेंटिसशिप की, की ट्रेड की बात करें तो डीजल मैकेनिक्स के लिए यहाँ पर दिया गया है 30 सीट है, इलेक्ट्रीशियन का 160 है और वेल्डर के लिए 30 है, मशीनिस्ट के लिए 5 है, फिटर के लिए 140 है, टर्नर के लिए यहाँ पे 5 है, वायरमैन के लिए 15 है, मानसून के लिए 15 है, कारपेंटर के लिए 15, पेंटर के लिए 10, ग्राइंडर के लिए 2। इसके अलावा पंप ऑपरेटर का मैकेनिक्स के लिए 20 है। तो इस तरह से बहुत सारे ट्रेडों का यहाँ पे डिटेल्स दी गई है। अगर मैं सबका नाम लूँ तो बहुत वीडियो लंबा हो जाएगा। आप अपने ट्रेड के अनुसार इसमें चुन सकते हैं कि आपका कौन सा ट्रेड है। और क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसमें क्वालिफिकेशन 10वीं पास प्लस ITI मांगा गया है। सारे ट्रेडों में देखेंगे कि 10th पास प्लस ITI मांगा गया है। NCVT से या SCVT से दोनों अप्लाई कर सकता है। आपकी ट्रेनिंग एक साल की रहेगी और इस ट्रेनिंग के दौरान आपको स्टाइपेंड्स दिए जाएंगे। स्टाइपेंड्स रेलवे से लगभग 9000 से लेकर 10,000 के बीच में मिलता है। तो मुझे लगता है कि यहाँ भी यही कंडीशन होगा। इसके अलावा एज की बात करें तो आपका न्यूनतम एज मतलब सबसे कम आपका 15 साल होना चाहिए और अधिकतम एज आपका 24 साल से कम होना चाहिए। मतलब अगर आपका एज 15 साल से लेकर 24 साल के बीच में है तो आप अप्लाई कर सकते हैं इसमें अप्रेंटिसशिप के लिए।
इसमें एज में छूट भी दिया जाएगा, जैसे कि जो S C S T candidate हैं उनको पाँच साल मिलेगा, ओबीसी के लिए तीन साल है और जो हैंडीकैप है उनके लिए दस साल की छूट दी गई है। यह छूट भारत सरकार का जो आरक्षण का नियमावली है उसके अनुसार छूट दिया जाएगा। शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो दसवीं पास होना चाहिए या उसका समकक्ष टेन प्लस टू शिक्षा परिषद से आपका मार्क्स मतलब उत्तीर्ण होना चाहिए। इसके अलावा NCVT या SCVT से आपको ITI संबंधित ट्रेड्स होनी चाहिए, तभी आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। इसके अलावा इसमें फॉर्म को अप्लाई करने के लिए आपको online Apply करना होगा और इसमें थोड़ा सा मेडिकल टेस्ट भी होगा, लो विजन ब्लाइंडनेस का, ये सब यहाँ पर दिया गया, आप देख लीजिएगा, वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। और इसमें अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको apprenticeship India dot O R G, आप लोगों को पता होगा apprenticeship India dot O R G पे अगर आप पंजीकरण किए हैं तभी आप अप्लाई कर पाएंगे। या इससे पहले पूर्व में जो वेबसाइट था W W dot apprenticeship dot G O V dot in पे अगर आपने पहले पंजीयन कर लिया है तो आपको नई वेबसाइट पर जाकर अपना प्रोफाइल को अपडेट कर लेना है। इसके बाद आप इसमें फॉर्म को भर पाएंगे। इसमें बताया गया कि आप स्पेलिंग, स्पेलिंग जो आपका होगा मार्कशीट का वह चेक कर लीजिएगा, गलत स्पेलिंग देने पे फिर आपको दिक्कत होगा सुधारने में। चयन प्रक्रिया की बात करें तो यहाँ पे दसवीं में जो आपका मार्क्स है उसी के बेस पे यहाँ पर सिलेक्शन होगा और उसी के अनुसार कट ऑफ निकाले जाएंगे। इसमें ITI का कहीं भी कोई भी मार्क्स ऐड नहीं किया जाएगा जैसा कि इसमें लिखा गया है। और आपका प्रशिक्षण जो है वो इकतीस, सॉरी यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं दिया गया, लेकिन आपको इसी साल आपका ये अप्रेंटिसशिप जो ट्रेनिंग है शुरू कर दी जाएगी। और बहुत सारी शर्तें लिखी गई है जिसे आप पढ़ के समझ सकते हैं। आवेदन करने के लिए आपको W W dot M P online dot G O V dot in portal पर जाकर आपको यहाँ से online करना होगा। इसका भी मैं लिंक कोशिश करूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूं, जहां से डायरेक्टली आप अप्लाई कर पाएंगे। इस तरह की ये सारी जानकारी यहाँ पर दी गई है और आप इसे download करके सबसे पहले आप इसे स्टडी कर लेंगे, समझ लेंगे किस तरह से इसमें अप्लाई करना है, क्या-क्या चीज़ें आपको इसमें अपलोड करना होगा इत्यादि। यहाँ पे सारा डिटेल्स दिया गया है। नीचे कुछ डॉक्यूमेंट्स दिए गए हैं जो अगर आप इससे बिलोंग कर रहे हैं तो आपको ये बनाना होगा। जैसे कास्ट सर्टिफिकेट है एस सी एस टी के लिए, ओबीसी के लिए, सबके लिए नीचे दिए गए हैं। तो इसी फॉर्मेट में अगर आपके पास अवेलेबल है तो आप आसानी से इसे अप्लाई कर लेंगे, नहीं फॉर्मेट में अवेलेबल है तो आप इस फॉर्मेट में बना लेंगे। सोलह पेज का ये टोटल नोटिफिकेशन जिसमें सारा चीज दिया गया है, आप पढ़ के समझ लेंगे। तो चलिए अंत में आप लोगों के लिए एक सूचना है कि अगर अभी तक आपने मेरा फेसबुक ग्रुप नहीं ज्वाइन किया है तो जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए। इस फेसबुक ग्रुप में दो लाख मेंबर हो गए हैं और यहाँ पे ज्वाइन करने का फायदा ये होगा कि आपको इस तरह के नोटिफिकेशन, जॉब, प्लेसमेंट इत्यादि की जानकारी सबसे पहले प्राप्त होगा। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही था। Thank you so much. फिर मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।